Hello everyone, welcome to Let's Discover It. This is Arya Singh and today we will discuss about a major topic which is related to your workbook also. बस आज जो हम सीखने वाले हैं ना, उसका मैंने एक सेपरेट छोटा सा टॉपिक है, फिर भी मैंने इसका एक सेपरेट वीडियो आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास किया है, क्योंकि ये जो थिंग्स आज हम पढ़ने वाले हैं ये बस आपके एग्ज़ाम्स में ही काम नहीं आएंगे, यहाँ तक कि ये आपको अपने अर्थ को कंजर्व करने में, अर्थ की जो रिसोर्सेस हैं जो एक्चुअली में नॉन रिन्यूएबल हैं उनको कंजर्व करने में, बहुत सारी चीज़ करने में ये काम आएंगे। तो और यहाँ तक कि आप ये अगर नॉलेज रखो तो कभी अगर आप स्पीच वगैरह इन्वायरमेंट पे डिलीवर करते हो तो वहाँ पे भी ये काम आ जाएगा। तो इसलिए मैंने इसका एक सेपरेट वीडियो आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है। तो आज जो हम सीखने वाले हैं वो है कुछ प्रिंसिपल्स। अब आप बोलोगे ये प्रिंसिपल्स क्या हैं? कुछ सिद्धांत हैं जो हम sustainable development के बेस पे सीखने वाले हैं। ये sustainable development मैंने पिछले वीडियो में बता दिया है कि आपको, अ, रिसोर्स को यूज करना है, using resource, balance the need of resources and giving them time to get replenished are known as sustainable, uh, development. Okay, चलिए तो कुछ यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं सिक्स पॉइंट हैं जो एक्चुअली डील कर रहे हैं किस चीज़ के साथ, sustainable development के प्रिंसिपल्स के साथ। तो फर्स्ट आता है हमारा जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, respect and care for all forms of life. हमारे अर्थ पे कितने फॉर्म्स ऑफ लाइफ हैं? हम हैं, हमारी तो एक फॉर्म हो गई ह्यूमन की, इंसेक्ट का भी कोई फॉर्म है ना, तो जानवर का भी फॉर्म है, तो हर एक लाइफ एनिमल्स भी प्रेजेंट है यहाँ पे, इंसेक्ट भी प्रेजेंट है, ह्यूमन तो ऑब्वियसली, बर्ड्स भी हैं, तो कितने सारे फॉर्म्स ऑफ लाइफ हो गए आप देख सकते हैं। तो सारे फॉर्म्स ऑफ लाइफ को रिस्पेक्ट करना है, यानी मारना नहीं। जैसे होता है ना कि, अ, आजकल बहुत ही ज़्यादा जो, उम, एनिमल्स हैं, जैसे टाइगर बहुत ज़्यादा कम पाया जा रहा है क्योंकि उसके स्किन के लिए बहुत उसको मारा जा रहा है, यानी उसको रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा, दिनों दिन वो एक दूसरे एक्सटिंक्ट इंडेंजर्ड एनिमल, एक्सटिंक्ट नहीं हुआ है लेकिन इंडेंजर्ड एनिमल बन गया है हमारा टाइगर। तो आपको इसके लिए क्या करना है कि रिस्पेक्ट करना है और केयर करना है सभी फॉर्म्स ऑफ लाइफ के लिए। ओके, सेकेंड है improve the quality of human life. Human के लाइफ की क्वालिटी को इम्प्रूव करिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि जैसे तैसे जी रहे हैं, जो अभी हम काम कर रहे हैं अच्छे से कर रहे हैं, क्वालिटी होती है ना ह्यूमन लाइफ की, उसको इम्प्रूव करना है। उन लोगों को बताना है कि रिसोर्सेज कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, वो हमें कितना, अ, हेल्प करते हैं। एक तरह से वो, अ, लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट नहीं है और कुछ हैं तो अगर वो ख़त्म हो जाएंगे तो फिर जल्दी रिन्यूड नहीं होंगे। तो ये सारे नॉलेज देकर उनको, उनको इम्प्रूव करना है, उनकी क्वालिटी, उनकी लाइफ की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है। लाइफ की क्वालिटी मतलब जैसे होता है ना, बहुत लोगों को पता नहीं होता कि पानी कितने इंपॉर्टेंट है, वो बह रहा है तो बहते छोड़ देते हैं, अपना काम कर रहे हैं सब, तो उनकी लाइफ को इम्प्रूव करना है, ठीक है।
अर्थ की जो विटालिटी है और डाइवर्सिटी है उसको कंजर्व करना है। तो ये इसी जो डाइवर्सिटी यानी जो हमारे कितने सारे पेड़ पौधे का भी बात हो जाता है यहाँ पे, तो जितने भी फॉर्म्स के प्लांट और एनिमल्स प्रेजेंट हैं उनका हमें एक तरह से बोल सकते हैं कि उनको कंजर्व करना है, डिस्ट्रॉय नहीं करना, कंजर्व करना है। तो ये हो गया। अब हमको नेचुरल रिसोर्सेज का जो डिप्लीशन होता है, ख़त्म होता जा रहा है डिप्लीशन, उसको मिनिमाइज़ करना है, यानी कम करना है। कम से कम हमें नेचुरल रिसोर्स को यूज़ करना चाहिए। और नीड हो तभी यूज़ करें, बिना नीड का यूज़ नहीं हो। जैसा कि मैंने एग्जांपल दिया कि थोड़ी दूर के लिए आप साइकिल भी यूज़ कर सकते हो, मोटरसाइकिल यूज़ करना क्या ज़रूरी है, या फिर कार वगैरह, क्योंकि उसमें पेट्रोलियम डीजल लगता है, पेट्रोल डीजल जो हमारे नेचुरल रिसोर्स है उसकी डिप्लीशन होगी तो थाउजेंड्स ईयर लेगा। आप यूज़ कर रहे हो, this is a good thing, लेकिन आप इससे दो काम करोगे, एक तो अपने रिसोर्सेज को बचाओगे और दूसरा अपने इन्वायरमेंट को क्लीन रखोगे, यानी एयर पॉल्यूशन होने से बताओगे, क्योंकि बचाओगे, क्योंकि जो होता है पॉल्यूटेंट जो निकलता है सिंपली व्हीकल से, उसमें बहुत सारे पॉइजनस गैस होते हैं जो जाकर एसिड रेन काउज करते हैं और यहाँ तक कि इन्वायरमेंट को भी पॉल्यूट करते हैं। चलिए, आपको पर्सनल एटीट्यूड को चेंज करना है और प्रैक्टिस करना है अपने आप को कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्वायरमेंट के लिए कर सकते। देखिए, ऐसा सिंपली होता है हर जगह, वो होता क्या है ना, या तो होता है एक्चुअली ये कि हम खड़े हैं, कहीं भी खड़े हैं, तो रोड पे चल रहे हो, पानी गिर रहा है, ठीक है, आपने बंद किया, that's a good thing, good thing, लेकिन सब नहीं करते हैं, ठीक है, कि मैं एक पानी बचा लूँगा तो क्या हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब मैंने आपको कार का एग्जांपल दिया, तो अब आप बोलोगे मैं थोड़ा सा अगर पेट्रोल बचा लूँगा तो क्या उससे डिप्लीशन कम थोड़ी ना हो जाएगी, मैं भी यूज़ करता हूँ, उतना सा बचाने से क्या फ़ायदा। तो आपकी थिंक ऐसी हो गई तो दूसरा भी तो ये सोच के यही सोच रहा है ना। तो आप अपनी थिंक को चेंज करो और अपने आप को इन्वायरमेंट के, के टुवर्ड्स प्रैक्टिस में लगा दो, यानी प्रैक्टिस काम करने लगो इन्वायरमेंट के लिए, जहाँ तक हो सके सब काम करते हुए भी उनके लिए भी कुछ टाइम निकालना है, तो ऐसा करना है, ओके। हर एक आदमी अगर वैसा सोचने लगे तो इन्वायरमेंट तो पॉल्यूट ही हो जाए। तो आपको अपना पर्सनल एटीट्यूड चेंज करना है, दूसरों को नहीं देखना है कि वो क्या कर रहे हैं, वो क्या कहता है। बुरे कहने वाले लोग बहुत हैं, लेकिन आपको तो अपने रास-, रास्ते पे चलना है ना। चार लोग चार तरह की बातें करते हैं, उनकी सुन के काम करोगे तो काम ही वेस्ट हो जाता है। So enable community to care for their own environment. Community को इनेबल करना है, कम्युनिटी को ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज के बारे में, इन्वायरमेंट्स के बारे में, इन्वायरमेंट में जो जो एनिमल्स वगैरह है जो इंडेंजर्ड में है, कुछ एक्सटिंक्ट हो गए और बहुत सारे हैं जो फॉरेस्ट वगैरह डिस्ट्रॉय हो रहा है, उसकी वजह से जो एयर पॉल्यूशन हो रहा है, रेन की कमी हो गई है, तो ये सारे चीज़ें हमें कम्युनिटी को बताना है और उन्हें बस बोलना है कि आप केयर करिए अपने खुद के इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है।
आप खुद के इन्वायरमेंट, ये आपका ही तो इन्वायरमेंट है, तो आप कम्युनिटी को ये बताइए कि आप इस अपना पर्सनल एटीट्यूड भी चेंज करिए इस लाइनिंग में, और आपको ये बताना है कि कम्युनिटी को इनेबल करना है, उन्हें पता नहीं होता तो ऐसा हो जाता है फिर, तो उनको बताते रहना है कि कितना इंपॉर्टेंट है हमारा इन्वायरमेंट। तो ये सारी चीज़ें आपको कम्युनिटी में भी बताते रहनी है। ओके, जहाँ तक हो सके, जैसे फ्रेंड में ब-, बताया, किसी के यहाँ गए, अगर इन्वायरमेंट पे टॉपिक चला तो हाँ इस चीज़ को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इन्वायरमेंट दिनों दिन बहुत ज़्यादा पॉल्यूट होता जा रहा है। ओके, तो ये वाला जो हमारा सिक्स था, ये आप स्पीच वगैरह में भी यूज़ कर सकते हो। तो और एक बात बता दूं कि इसी के साथ आपका इस चैप्टर का एंड होता है, यानी इस चैप्टर की सारी चीज़ें हमने कवर कर लिए हैं, यहाँ तक कि, अम, कीवर्ड्स वगैरह भी क्लियर किए हैं, जो ग्लॉसरी था मैंने उसे भी नहीं छोड़ा है, बीच बीच में आपको उसका भी डेफिनेशन बताते चली गई हूँ। तो ये हो जाता है कंप्लीट। लेकिन, अ, अकॉर्डिंग टू योर कमेंट अगर आप बोलते हो तो ग्लॉसरी का भी एक अलग सा वीडियो आएगा जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें नहीं सीखेंगे, फर्स्ट थिंग। एंड सेकंड, आपका क्वेश्चन आंसर आने वाला है, बुक वाला क्वेश्चन आंसर तो आएगा ही, उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर क्वेश्चंस हम खुद से बनाते हैं, जिसमें, अ, जो एक्चुअली, अ, इस पूरे चैप-, चैप्टर वन रिसोर्सेज जो था हमारा ज्योग्राफी का, उससे हम ऐसा क्वेश्चन इन्वेंट कर कर आप तक पहुंचाने वाले हैं। खैर वो सब बात की बातें हैं, हम अगले वीडियो में ये सब देखते हैं। वो क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चन जो होगा वो अगले वीडियो में आपके पास आ जाएगा, तो मैं उसमें डिफाइन कर देती हूँ, क्योंकि अभी करूँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और अपने फ्रेंड के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, इसलिए नहीं कि, अ, वो इस चीज़ को जान सकें, इसलिए कि वो इस चीज़ को समझ सकें और अपने आप को इन्वायरमेंट के थ्रू प्रैक्टिस कर सकें। ओके, तो from this side Arya Singh, thank you.